हेलो एवरीवन, आज लेंगे माँ का नौवां रूप। ये सीरीज़ का आज लास्ट है, तो इसके बाद नवदुर्गा सीरीज़ ख़त्म हो रही है, क्योंकि कौन सा प्लेनेट किसके साथ कंजंक्ट है और किसको किस देवी का मंत्र लेना चाहिए, यही मैंने नौ दुर्गों में बताया है। आज का जो लास्ट रूप है माँ का, वो है सिद्धिदात्री। किसकी माँ है? केतु की माँ है। देखिए, केतु का अपना सिर नहीं होता, जैसे आप उस पर सिर लगा दोगे वो वैसा ही बन जाएगा। गुरु का सिर लगा दोगे ज्ञानी बन जाएगा, मरकरी का सिर लगा दोगे तो गणेश बन जाएगा। चंद्रमा और केतु का अगर कंजंक्शन है तो वो रिस्ट्रिक्शंस में आ जाता है। इसके पीछे डीप थ्योरी है। लेकिन जो मैं बता रही हूँ, आप एस्ट्रोलॉजर्स नहीं हो, चार आठ बारह में यानी वाटर साइन में आपका केतु है, तब आपने maa siddhidatri का ये रूप लेना है, माँ का नौवां रूप। इनका मंत्र लेना है, साधना करनी है। जो इसके पीछे की कहानी है, जो भी सिद्धि प्राप्त करना चाहता है, अगर वो maa siddhidatri की पूजा करता है तो माँ उसको सिद्धि प्रदान करती है। इवन शिव ने, ऐसा देवी पुराण में लिखा गया है कि शिव ने भी सारी सिद्धियाँ माँ के बल से ही पाई हैं, इसीलिए उन्हें अर्धनारीश्वर रूप में जाना जाता है, क्योंकि आधी माँ शक्ति ने, पार्वती ने अपनी सारी शक्ति जब शिव को दी तब उन्होंने सिद्धियाँ प्राप्त की थी। आप इधर वैष्णो देवी चली जाओ, आप देख लो मोस्टली ढाबों का नाम जो होगा वहाँ पर जो खाने पीने का है, उन्होंने माओं के ही नाम से रखा हुआ है, क्योंकि ऐसी आस्था है, ऐसा विश्वास है कि अगर हम इस नाम से काम करेंगे तो माँ हमारा काम ज़रूर करेगी। और ये बात किस चीज़ की है? विश्वास की। क्योंकि आप देखना किसी भी फर्म का नाम होता है तो वो माँ के नाम से ही रखते हैं। हमारे इधर भी यूपी में भी, आगरा में भी कैला मैया की बहुत पूजा होती है, तो कितनी फर्म्स हैं उन्हीं के नाम से ही हैं। इसके पीछे क्या है? विश्वास है माँ का, क्योंकि माँ अपने बच्चों को कभी भी हारता हुआ, रोता हुआ नहीं देख सकती है, तड़पता हुआ नहीं देख सकती है। मतलब अगर हम अपनी बात करें, हम भी माएँ हैं, अपने बच्चों को देख ही नहीं सकती, ऐसे प्लेनेट की माएँ हैं। अगर हम किसी प्लेनेट का मंत्र लेते हैं तो उसकी माँ ये काम करवा के रहेगी, जो भी काम आप उसको बोलोगे, क्योंकि केतु को ये काम करना ही करना है। कभी भी भक्त जो भी maa siddhidatri को आवाज़ देते हैं, माँ दौड़ी चली आती है, क्योंकि माँ है, इमोशंस है माँ के साथ। तो माँ का काम क्या है कि अपने बच्चे, जो भी मेरे बच्चे डिमांड कर रहे हैं, उनकी ख्वाहिश को पूरा करना, नाजायज़ नहीं <laughs> जायज़ डिमांड को पूरा करना, चाहे वो ऊपर की माँ है चाहे ये अपनी माँ है, कोई भी माँ है, जायज़। तो इस माँ का मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु सिद्धिदात्री रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस देवी की आराधना से, साधना से भक्त अपनी सिद्धि को प्राप्त तो करता है, साथ ही मोक्ष को प्राप्त करता है, क्योंकि केतु इज़ ए कारक ऑफ मोक्ष। हमें नीचे लाने वाला कौन है? केतु। पास्ट लाइफ से जो हमारी चीज़ें रह जाती हैं, केतु उस चीज़ को साथ लेके आता। केतु मतलब पूंछ, पास्ट। राहु ड्रैगन हेड, जिसका रोल यहाँ ख़त्म है, राहु उसको निकल जाएगा और वापस ले जाएगा जब उसका कार्मिक अकाउंट क्लियर हो जाएगा। कर्म मंथन इज राहु केतु। केतु का सिर नहीं है इसलिए सीधा, क्योंकि माया में उलझता नहीं है, जिसका सिर नहीं हो वो सीधा कहाँ जाएगा? भगवान के पास, सीधा मोक्ष तक, क्योंकि उसको उलझाने वाला रास्ते में कोई है ही नहीं। लेकिन अगर कोई और प्लेनेट आ जाता है तो वो इधर भी देखेगा उधर भी देखेगा, लेकिन केतु का तो कुछ है ही नहीं, सिर्फ नीचे का पार्ट है, नीचे की बॉडी है। तो डायरेक्ट भगवान तक जाने वाला कौन है? केतु, मोक्ष। इसलिए जो भी maa siddhidatri की पूजा करता है उसे उसका मोक्ष है। क्योंकि हमारा आना क्यों हुआ? क्योंकि हमारी डिज़ायर्स हैं। माँ उन इच्छाओं को पूरा करके हमें मोक्ष की तरफ लेके जाती है। और सारी माएँ महान हैं, लेकिन जीवंत जहाँ आत्मा है, अगर आप उस माँ की रिस्पेक्ट नहीं करते हो तो आपका वैष्णो देवी जाना, किसी माँ का मंत्र लेना व्यर्थ है। ये मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बोला था। क्या मैं खुद इतनी इमोशनल हो जाती हूँ कि आ, बच्चे माओ के साथ कैसे बोलते हैं, या बहुएं जो भी आती हैं माओ के साथ कैसे बोलती हैं। मैं ये नहीं कहती कि आगे से माएँ नहीं बोलती हैं, लेकिन आ, बहुत सेक्रीफाइस करती है सच में माँ। माँ कैसी भी हो, आप प्लीज़ उसकी रिस्पेक्ट करें, तभी आप मंत्र साधना लें, क्योंकि इसका कर्ज भी फिर मुझे ही लगेगा। अगर आप अपने गुरु, टीचर, एस्ट्रोलॉजर में अपनी माँ को नहीं देखते, माँ के रूप को नहीं देखते, आपका व्यर्थ है उसके साथ जुड़ना। वो किस, क्योंकि मैं नई ब्लॉगर हूँ, मुझे ज़्यादा पता नहीं है, ज़्यादा सोशल मीडिया से मैं जुड़ी नहीं थी, अभी ग्यारह महीनों से ही मैं सोशल मीडिया से जुड़ी हूँ। लेकिन आप लैंग्वेज देखोगे ना तो आपका दिल रो पड़ेगा। और सारे मेरे बच्चों के बराबर ही मेरा बेटा नाइन्टी फोर बॉर्न है। जब मैं उनके मुंह से इतनी गंदी गालियाँ सुनती हूँ, इतनी डिसरिस्पेक्ट देखती हूँ वुमेन के लिए, तो मुझे क्या लगता है कि मुझे ये सीरीज़ ही स्टार्ट नहीं करनी चाहिए, ये मैसेज देना ही नहीं चाहिए कि माँ की कितनी इम्पोर्टेंस है। सबको छुट्टी है, पिता को लेके सैनिक तक की छुट्टी है, एक माँ की कभी छुट्टी नहीं है। जिस दिन से वो माँ बनती है, जब तक वो कब्र में नहीं चली जाती ना, तब तक उसकी कोई छुट्टी नहीं है। और आप लैंग्वेज देखो क्या यूज़ करते हो।
आप रात के एक बजे भी उठ के अपनी माँ से खाना मांगोगे ना तो वो उठ के कभी आपको बासी रोटी नहीं देगी। आप देखना आपके लिए ताज़ी रोटी बनाएगी वो, खुद बासी खाएगी, आपको पंखे के नीचे सुलाएगी, खुद गर्मी में सोएगी। और ये रेशो कलयुग में अगर आप सोचोगे कि आजकल की लड़कियां ऐसी नहीं हैं, आजकल की माएँ ऐसी नहीं हैं, माएँ वही हैं सब। अगर आज आप गूगल पे बैठ के, थोड़े से लोग मेट्रो सिटी में रहते हैं ट्वेंटी परसेंट, वो एटी परसेंट गाँव में जो माएँ रहती हैं उनका आज भी यही हाल है। ब्रांडेड चीज़ें पहन के आप अपनी मेंटालिटी को नहीं चेंज कर पाए, मेंटालिटी वही है। और आप लोग जानते हो कि मैं सच ही बोल रही हूँ। लेकिन आज मेरी ये सीरीज़ ख़त्म हो गई है। इसके बाद मैं टू पार्ट और लूँगी। एक है वशीकरण के बारे में, जो कि मैंने पोलिंग करवाई थी तो उसमें सेवेंटी वन परसेंट पोलिंग आई है। नेक्स्ट एपिसोड में उसी पे बनाऊंगी। उसके बाद जो मेरी सेकंड सीरीज़ थी वो वो बनी है डेली प्रेडिक्शन पर। जैसे लोग आते हैं ना कि डेली पंचांग देख के निकलते हैं, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगी। इसके बाद नेक्स्ट वीक मैं एनालाइज पार्ट लूँगी और बहुत जल्दी ही मैं लाइव होंगी फेसबुक पर। अभी यूट्यूब चैनल पर तो मैंने डेट फिक्स नहीं करी है, लेकिन फेसबुक पर बुक पर मैं लाइव होने जा रही हूँ, क्योंकि कितने लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना नहीं आता, तो कहते हैं मैम यही बता दो। आप अपना date of birth, time, place, A M P M, समस्या, सिटी, स्टेट, कोई जल्दबाजी नहीं है, आपकी लाइफ का मैप है। और मैंने कभी ये प्रॉमिस नहीं किया कि कोई आके मैं चेंज करने वाली हूँ। मैं मैसेंजर हूँ, आपको मैसेज देने आ रही हूँ। अगले वीक लेंगे एनालाइज पार्ट। इसी तरह मेरे चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़ें। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, मैं उनकी एक ड्यूटी लगा रही हूँ आज की, प्लीज़ एटलीस्ट आप टेन सब्सक्राइब और करवाओ अपने फ्रेंड से। और बहुत जल्दी मैं फेसबुक पर लाइव होंगी, उससे पहले मैं स्टेटस डालूंगी, आप लोगों को बताऊंगी। अगली बार मिलते हैं अगले पार्ट में। God bless you all, stay blessed, bye.